Hello friends, welcome back to my YouTube channel SB classes. SB classes में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं RUHS BSc nursing की councelling को लेकर के, जो RUHS की तरफ से notification जारी किया गया है उस notification को लेकर के उसमें डेट मेंशन की गई है कि आपकी councelling कब से स्टार्ट होने जा रही है। आपको councelling को लेकर के एक न्यू अपडेट निकल के आ रहा है RUHS की तरफ से, तो उसकी अभी हम बात करने वाले हैं। साथ ही हम बात करने वाले हैं आपकी कॉलेजों को लेकर के कि क्या तेईस कॉलेज इस बार आपकी नई और ओपन होने वाली हैं, आपकी फ़ीस स्ट्रक्चर क्या रहने वाली है। तो सभी डाउट जो है वो आपके इस वीडियो में क्लियर होने वाले हैं। तो अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप जल्दी से हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और teligram channel को ज्वाइन नहीं किया तो उसको भी आप ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि वहाँ पर आपको हर प्रकार की पीडीएफ प्रोवाइड कराई जाती है हमारे द्वारा। तो अभी हम जो है RUHS की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर हैं। Cut off की हमने लास्ट वीडियो के अंदर बात की थी, Cut off का अभी तक आपने वीडियो नहीं देखा है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ पर आप जो है Cut off को लेकर के वीडियो देख सकते हैं। उसमें हर कैटेगरी को लेकर के आपकी general, E W S, S C, S T category को लेकर के बिल्कुल सटीक Cut off आपकी बताई गई है। उससे ऊपर जो है वो आपकी Cut off नहीं रहने वाली है। गवर्नमेंट और प्राइवेट दोनों कॉलेजों की Cut off को लेकर के हमने बात की थी। तो अभी हम councelling को लेकर के बात कर लेते हैं और साथ ही बात कर लेते हैं आपकी फ़ीस स्ट्रक्चर को लेकर के। तो अभी जो है हम RUHS की ऑफिशियल वेबसाइट पे हैं और आपको जो है वो notification कहाँ से देखने को मिलेगा councelling को लेकर के, उसके भी हम बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले आपको एडमिशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद नर्सिंग वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद में आपके सामने ऐसा इंटरफेस खुल के आएगा। आपको 2023-24 वाले एडमिशन पे क्लिक करना है। बाद आपको बीएससी नर्सिंग वाले पोर्टल पर क्लिक करना है और इस पर क्लिक करने के बाद जो है आप RUHS की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर चले जाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपको जो है वो रिजल्ट एडमिट कार्ड और आपने जो फॉर्म फिल किया था उसका notification अभी यहाँ पे शो हो रहा है। तो जैसे ही आपकी councelling स्टार्ट होती है तो यहाँ पर आपको जो है वो councelling के रिगार्डिंग notification देखने को मिलेगा कि आपकी councelling कब से स्टार्ट होने जा रही है। उस notification की अभी हम बात कर लेते हैं जो notification RUHS की तरफ से जारी किया गया है। अब RUHS आप देख सकते हैं कि उन्होंने जो है कितनी ढिलाई बरती है कि RUHS ने जो है वो लगभग आपके आंसर की को लेकर के एक notification जारी किया था, उसके बाद में कोई notification यहाँ पर इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर देखने को नहीं मिला है। कोई भी notification RUHS ने उसके बारे में जारी नहीं किया है। तो उसको लेकर के हम ये बात करते हैं कि उन्होंने क्यों जारी नहीं किया है और आपके councelling का लेट होने का मेन रीज़न यह है, एक तो है कि आपका जो लास्ट ईयर स्टूडेंट ने एडमिशन लिया था उनका अभी तक जो है फर्स्ट सेमेस्टर कंप्लीट नहीं हुआ है। तो जैसे उनका फर्स्ट सेमेस्टर कंप्लीट होता है आपके एडमिशन स्टार्ट हो जाएंगे।
RUHS ने ऐसा नहीं कर सकता कि उनके लास्ट ईयर जो एडमिशन हुए थे उनका भी एग्ज़ाम नहीं हो और आपको बुला लिया जाए। तो दो दो बेंच एक साथ स्टार्ट नहीं कर सकते, तो पहले उनका एग्ज़ाम होगा, उसके बाद में ही जो है वो आपका एडमिशन कंफर्म किया जाएगा, उसकी रिपोर्टिंग होगी, आपकी रिपोर्टिंग करवाई जाएगी और आपकी councelling प्रक्रिया कंप्लीट करवाई जाएगी। तो सबसे पहले जो है यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपको जो है रिजल्ट एडमिट कार्ड और फॉर्म फिल का ही ऑप्शन यहाँ पे है। councelling को लेकर के अभी notification RUHS जारी करने वाला है, आपको लिंक स्टार्ट करने वाला है। उसके बाद में ही आप जो है चॉइस फिलिंग कर सकते हैं, अपनी कॉलेज फिल कर सकते हैं। आपके कितने नंबर हैं, आपकी कैटेगरी कौन सी है, ये आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा ताकि हम आपको बता सकें कि आपको कौन सी कॉलेज मिलेगी, कौन सी कॉलेज आपको मिलने के चांसेज हैं। तो सभी हम बात करने वाले हैं। फीस स्ट्रक्चर की बात करेंगे कि इस बार आपकी क्या फ़ीस रहने वाली है। गवर्नमेंट कॉलेज और प्राइवेट कॉलेज दोनों कॉलेजों को लेकर के फ़ीस की बात करेंगे कि गवर्नमेंट कॉलेज के गर्ल्स की कितनी लगेगी, बॉयज़ की कितनी लगेगी और category wise S C S T और ओ बी सी जनरल की कितनी फ़ीस लगने वाली है, तो सभी की बात करेंगे। तो सबसे पहले यम जो है उसके बाद में notification के ऊपर चलते हैं। जो notification आपको जो है आपको जयपुर के न्यूज़पेपर के अंदर देखने को मिला होगा, दैनिक भास्कर के अंदर, और जो है वो सभी आपको जो है वो जो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है वहाँ पर आपको देखने को मिला होगा ये notification. आपने अभी ये notification देख लिया होगा। उसके ऊपर हम विस्तार पूर्वक बात करते हैं कि क्या ये notification है, इसका जो है क्या वर्णन इसमें किया गया है आपकी notification के माध्यम से, उसके हिसाब से कब आपकी councelling स्टार्ट होगी। तो अभी हम चलते हैं notification के ऊपर। तो फ्रेंड्स अभी हम आ चुके हैं जो RUHS की तरफ से जो notification जारी किया गया था, जो न्यूज़पेपर के अंदर जो कटिंग डाली गई थी पेपर के अंदर, उसका हम एनालिसिस करते हैं कि इसके अंदर क्या बताया गया है आपको लेकर के, आपकी councelling को लेकर के क्या बताया गया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं RUHS ने जो है फार्मेसी, BSC nursing और फिजियोथेरेपी के एक लाख छात्रों को इंतजार है councelling का। तो एक लाख जो स्टूडेंट हैं लगभग जो है वो सिक्सटी फाइव थाउजेंड स्टूडेंट तो जो है आपके BSC nursing कोर्सेज़ के हैं और लगभग जो है वो फार्मेसी और पैरामेडिकल स्टूडेंट कुल मिलाकर के एक लाख स्टूडेंट आपके हो चुके हैं। तो उन सभी स्टूडेंटों को जो है वो councelling का इंतज़ार है। सभी स्टूडेंट councelling को लेकर के पैनिक है कि हमारी councelling कब से स्टार्ट होने जा रही है। तो हम उसकी जो है एक्सपेक्टेड डेट की भी बात करेंगे कि आपकी councelling अब कब से स्टार्ट होगी और कब तक आपकी councelling चलेगी और कब तक आपका एडमिशन कंफर्म हो जाएगा कॉलेजों के अंदर। तो सबसे पहले हम यहाँ पे notification आपको दिखाई दे रहा होगा कि चिकित्सा विभाग के अधिकारियों की लापरवाही के कारण जो है सत्र दो हज़ार तेईस चौबीस के BSC nursing फार्मेसी में डिप्लोमा और डिग्री पैरामेडिकल और फिजियोथेरेपी में डिग्री में प्रवेश लेने वाले करीबन एक लाख छात्रों को councelling का इंतजार है। लगभग एक लाख छात्रों को councelling का इंतजार है। इसका डिले होने का मेन रीज़न ये है, councelling समय पर नहीं होने से सत्र में देरी होना है तय है और सत्र में देरी होने पर कोर्स पूरा करवाने में ज़्यादा समय लगेगा। ये उनकी करेक्ट बात है कि जैसे ही आपकी councelling जो है जितनी डिले होगी उतना ही आपका कोर्सेज लेट होगा, उतना ही आपका कोर्स नहीं हो पाएगा फर्स्ट सेमेस्टर का। इससे जो है वो कई स्टूडेंट जो है अपने रिजल्ट, उनका रिजल्ट ख़राब हो सकता है, उनका जो है वो उनका कोर्स कंप्लीट नहीं हो पाएगा उसकी वजह से आपकी councelling लेट होने के कारण। तो जो RUHS ने विश्वविद्यालय की ओर से बीएससी नर्सिंग, पैरामेडिकल और फार्मेसी फिजियोथेरेपी में प्रवेश के लिए परीक्षा आयोजित करवाए का परिणाम भी घोषित कर दिया गया था। आपका जो जो है वो आपका रिज़ल्ट जो है लगभग आपको पाँच अगस्त को देखने को मिला होगा, पाँच अगस्त को देखने को मिला होगा। और आज जो है आपकी हो चुकी है तेरह अगस्त, ठीक है, तेरह अगस्त आज आपकी हो चुकी है। तो तेरह अगस्त हो चुकी है आपकी, लगभग एक महीने से ज़्यादा आपको हो चुका है आपके रिजल्ट को डिक्लेयर किए हुए RUHS की तरफ से। आपकी एग्ज़ाम को कंप्लीट हुई है लगभग दो महीने हो चुके हैं। तो दो महीने होने के बाद भी अभी तक RUHS ने आपकी councelling स्टार्ट नहीं की है। तो इससे डिले तो है, RUHS ने बहुत डिले कर चुका है अभी RUHS आपकी councelling को अभी और डिले नहीं करेगा, क्योंकि अभी councelling जो है ऐसे और डिले करेगा तो आपका जो है सेशन लेट हो सकता है, आपका जो है वो कोर्स कंप्लीट नहीं हो पाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि चिकित्सा विभाग के संयुक्त शासन सचिव को councelling करवाने के मामले में लेकर तीन बार जो है वो RUHS पत्र लिख चुका है, लेकिन आज तक जो है विभाग की ओर से कभी तरह का कोई जवाब नहीं मिला है। तो RUHS जो है वो जो विश्वविद्यालय के जो सचिव हैं, councelling के जो सचिव हैं, उनको जो है वो तीन बार पत्र लिख चुका है, लेकिन अभी तक जो है उनका जो कोई भी उनकी तरफ से कोई रिस्पॉन्स नहीं आया है। लेकिन आज तक विभाग की ओर से कोई तरह का, ठीक है, विभाग को सिर्फ ये कहना है कि सौ फीसदी सीटों में प्रवेश के लिए councelling RUHS करेगा या विभाग, ठीक है। फार्मेसी उन्होंने जो है RUHS ने जो है वह councelling का जो जिम्मा है वो विभाग के ऊपर थोप दिया है। और फार्मेसी, पैरामेडिकल और फिजियोथेरेपी में बीएससी नर्सिंग की सीटों की संख्या करीबन इक्कीस हज़ार है और चार और चारों में प्रवेश के लिए एक लाख अभ्यर्थियों में बैठे हैं, ठीक है। उनमें से नौ हज़ार पाँच सौ और फार्मेसी डिप्लोमा, ये आपकी सीटों की संख्या को यहाँ पे RUHS ने शो किया है। उसके जो है वो RUHS ने आपकी councelling को लेकर के तो ऐसा कोई notification नहीं शो किया है इसके अंदर कि आपकी notification की डेट नहीं बताई गई है। लेकिन इसका जो है वो ये notification जारी करने का मतलब ये है कि RUHS अब आपकी councelling जल्दी स्टार्ट करने वाला है। अब councelling में आपकी देरी नहीं होगी। लगभग तेरह सितंबर आज हो चुका है, बीस सितंबर के आसपास या पंद्रह से जो है लगभग आपकी पंद्रह से बीस सितंबर के अंडर अंडर आपकी councelling स्टार्ट कर देगा, इससे डिले आपका नहीं होगा। फिर हम बात कर लेते हैं आपकी फ़ीस स्ट्रक्चर को लेकर के कि आपकी फ़ीस स्ट्रक्चर क्या रहने वाली है, क्योंकि councelling तो अब RUHS सब जल्दी स्टार्ट करने वाला है, तो फ़ीस स्ट्रक्चर के बारे में भी सभी स्टूडेंटों को कंप्लीट पता होनी चाहिए कि अपनी फ़ीस क्या रहने वाली है दो हज़ार तेईस चौबीस सेशन को लेकर के। तो अभी हम फ़ीस स्ट्रक्चर के ऊपर चले जाते हैं कि आपकी फ़ीस क्या रहने वाली है। तो चलिए हम फ़ीस स्ट्रक्चर के ऊपर चलते हैं। हैं आपकी फ़ीस स्ट्रक्चर के ऊपर आपकी फ़ीस क्या रहने वाली है, फ़ीस की अभी हम बात कर लेते हैं। प्राइवेट कॉलेज की फ़ीस को लेकर के आपकी प्राइवेट कॉलेज की जो फ़ीस है लगभग एटी फाइव थाउजेंड रुपये इस बार आपकी रहने वाली है। इससे दस हज़ार रुपये कौशल मनी आप ऐड कर लीजिएगा और लगभग एक लाख जो है आपकी फ़ीस इस बार रहने वाली है प्राइवेट कॉलेज को लेकर के। तो प्राइवेट कॉलेज की फ़ीस आपकी एक लाख रुपए रहेगी। जो यूनिवर्सिटी की तरफ से आपकी फ़ीस निर्धारित की गई है वो एटी फाइव थाउजेंड रुपये हैं।
गवर्नमेंट कॉलेज की फ़ीस को बात कर लेते हैं। ओबीसी जो बॉयज़ हैं और जनरल बॉयज़ हैं उनकी इक्यावन हज़ार रुपये आपकी फ़ीस रहेगी और एस सी एस टी जो बॉयज़ हैं उनकी इक्कीस हज़ार रुपये की। और ऑल गर्ल, ऑल गर्ल का मतलब है कि आप चाहे OBC, general, EWS, MBC, SC, ST किसी भी कैटेगरी से हो, अगर वो गर्ल है तो उसकी जो है वो इक्कीस हज़ार रुपये फ़ीस रहने वाली है। और S C S T boys की भी इक्कीस हज़ार रुपये और ओबीसी और जनरल बॉयज़ की जो है वो इक्यावन हज़ार रुपये फ़ीस रहने वाली है। फिर नेक्स्ट वीडियो में हम आज बात करने वाले हैं आपकी जो स्कॉलरशिप है, स्कॉलरशिप को लेकर के आपके स्कॉलरशिप के फॉर्म RUHS ने जारी कर दिए हैं। स्कॉलरशिप के फॉर्म के ऊपर ऑलरेडी हमने एक वीडियो बना दिया है, उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ पे आप जो है जाकर के स्कॉलरशिप की कंप्लीट सूचना देख सकते हैं। notification के माध्यम से हमने आपको बताया है। तो अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, क्योंकि यहाँ पर आपको जो है बिल्कुल सटीक जानकारी दी जाती है। तो अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप जल्दी से हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। वीडियो को अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और बेल आइकन पर प्रेस कीजिएगा, जिससे हमारे आने वाली वीडियो की notification आपको मिलती रहे। और teligram channel को भी ज्वाइन कीजिएगा। तब तक के लिए जय हिंद।